जोहार जैमुल्योंवासी एक तरफ भारत चीन की सरहद पर तनाव है तो दूसरी तरफ बिहार में चुनाव है चुनावी माहुल है और उसकी तैयारिया भी चल रही है इसी से जुड़ी हुई एक खबर है इतिहास इस बात का गवा है कि देश में जब जब चुनाव हुआ है उससे पहले अन्य देशों द्वारा हमले या आतंकवादी घटनाओ को अंजाम दिया गया है खास कर लोकसबा चुनाव के दवरान पाकिस्तान के हमले हमेशा से ही सुर्खियों में रहे है अभी विहार विदान सबा चुनाव के दवरान विहार से सटे पडोसी देश चीन ने हमला किया जिसमें हमारे यानि भारत के 20 जवान शहीद हो गये हैं लोगों में इस बात की चर्चा है कि अगर बिहार में इस वक्त चुनाव नहीं होता तो शायद भारत और चीन के बीच न तो ऐसी नौबत आती और नहीं हमारे 20 सेनिक शहीद होते इस साब जाहिर होता ह है कि चुनाव को ध्यान में रखते हुए जन्मद बनाने के लिए नए मुद्दे उठाने के लिए और साथ ही जरूरी मुद्दों से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए सत्ता पक्ष के द्वारा जान बुचकर हमले करवाये जाते हैं इसका ये मतलब हुआ कि देश की सरक अपनी राजनितिक रोटिया सेखने के लिए सैनिकों की बली चड़ा रहे हैं गवरतलब है कि पुर्वी लगदाक में सोमवार राद गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ हिंसक जड़ब में भारतिय सेना के करनल सहिद 20 सैनिक शहिद हो गए सेना ने मंगलवार को कहा कि एक अधिकारी और दो सैनिक शहिद हुए थे लेकिन देर शाम से आये हुए बयान के मुताबिक 17 अन्य सैनिक शहिद होने की खबर है उन्होंने कहा कि अत्यधिक उचाई पर शुन्य से नीचे तापमान में गतिरोध के स्थान पर ड्यूटी करने वाले 17 सैनिक गंबिर रूप से घायर हो गए थे और उन्होंने दम तोड़ दिया यहाँ पर उक्त बयान से लगता है कि दाल में कुछ काला है क्योंकि एक बयान में केवल तीन जवानों के शहिद होने की बात कही गई वहीं दूसरे बयान में कहा गया कि 17 अन्य सैनिकों की मौत हो गई यह बात लोगों को कुछ हजम नहीं हो रही है सवाल यह भी उठ रहे है कि 1967 के बाद फिर ये विवाद उसी वक्त क्यों हुआ जब बिहार में चुनाव की तैयारिया चल रही है बिहार चुनाव के समय पाकिस्तान की ओर से हमला क्यों नहीं हुआ क्योंकि बिहार से सटा हुआ देश पाकिस्तान नहीं बलकि चीन है इसलिए चीन के नाम पर ये खेल खेला जा रहा है हर बार की तरह बिहार चुनाओ से पहले चीन और भारत का विवाद उपरोक्त गटना में जवानों की मौद और उपरोक्त दो तरफा बयानों से ऐसा नहीं लगता कि चुनाओ को ध्यान में रखते हुए राजनितिक रोटिया सेकने के लिए जवानों की बली दी जा रही है हाला कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ है इसके पहले भी इस तरह से खेल खेला जा चुका है फिर चाहे वो पुल्वामा हो या कारगिल हो चुनाओ से पहले ही ऐसी घटनाए युद्धर जन्न परस्तिती या आतंकवादी हमले होते है और उसी को आधार बनाकर सत्ताधारी दल जो है वो चुनाओ लड़ता है और जीतता भी है बिहार चुनाओ और सराज पर भारत चीन का जो तनाव चल रहा है उस पर आपकी क्या राय है क्या सोच है है यह हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिक कर बताईए यह वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो उसे लाइक कीजिए और शेयर कीजिए शुक्रिया